नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव चौधरी जो आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन कर सकें। दोस्तों आज लेके आया हूँ मैं आपके लिए Rajasthan police एवं पटवार के लिए तीस अति महत्वपूर्ण जनरल साइंस के प्रश्न लेके आया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में मैं वो प्रश्न लेके आता हूँ जो आपके आने वाले एग्जाम में रिपीटेड इन्हीं वीडियो में से प्रश्न देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप पर शेयर ज़रूर कीजिएगा, जैसे कि व्हाट्सएप ग्रुप है, ट्विटर ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, इंस्टाग्राम है, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। दोस्तों किसी प्रश्न में कोई त्रुटि हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, जिससे कि उस समस्या का समाधान किया जा सके। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, विरंजक चूर्ण है तो क्या है विरंजक चूर्ण? क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा यौगिक है। विरंजक चूर्ण क्या होता है? एक यौगिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैसों की सघनता ताप के बढ़ने पर क्या प्रभाव पड़ता है? गैसों की सघनता पर ताप के बढ़ने पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बढ़ती है। गैसों की सघनता बढ़ने पर ताप भी बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंडे देशों में झीलों के जम जाने के पश्चात भी जलीय जंतु जिंदा रहते हैं क्योंकि? तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा बर्फ के नीचे जल चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। बर्फ के नीचे जल होता है वह चार डिग्री सेंटीग्रेड पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि क्या होती? यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि क्या होती दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा अधिक होती। तो दिन की अवधि पर क्या प्रभाव पड़ता? दिन की अवधि बढ़ जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मोटर निम्न सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है। तो किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा फैराडे के नियम पर। जो विद्युत मोटर होती है वह फैराडे के नियम के अनुसार कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बम जीवन को नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को कोई क्षति नहीं पहुंचाता? तो कौन सा है जो भवनों को क्षति नहीं पहुंचाता दोस्तों? क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा न्यूट्रॉन बम। न्यूट्रॉन बम ऐसा होता है जो जीवन को तो नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को किसी प्रकार का कोई क्षति नहीं पहुंचाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम में निम्न सिद्धांत कार्य करता है। तो परमाणु बम है वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा नाभिकीय विखंडन। जो परमाणु बम है वह नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश सेल, प्रकाश विद्युत सेल होता है तो क्या होता है दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश को विद्युत में बदलता है। जो प्रकाश विद्युत सेल है वह प्रकाश को किसमें बदलता है? विद्युत में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में पंखे, बल्ब आदि किस क्रम में लगे होते हैं? तो किस क्रम में लगे होते हैं दोस्तों? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह लगे होते हैं समांतर क्रम में। तो दो श्रेणियां होती है, तो समांतर क्रम और श्रेणी क्रम। तो घरों में पंखे व बल्ब लगे होते हैं समांतर क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्ष किरणें की खोज किसने की थी? तो किसने की थी अक्ष किरणों की खोज दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा रोंटजन ने। तो अक्ष किरणों की खोज की थी रोंटजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती। तो किसमें नहीं चल सकती ध्वनि तरंगे? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा निर्वात में नहीं चल सकती। तो ध्वनि तरंगी है वह निर्वात में नहीं चल सकती, क्योंकि ध्वनि तरंगों को चलने के लिए किसी ना किसी प्रकार का कोई माध्यम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है तो किसमें प्रयोग किया जाता है इसका? क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा प्रत्यावर्ती वोल्टेज को उच्च व निम्न करने में। जो ट्रांसफार्मर का काम होता है वह होता है प्रत्यावर्ती वोल्टेज को उच्च या निम्न करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाँध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है क्योंकि, तो क्यों बनाई जाती है दोस्तों बाँध के नीचे की दीवार मोटी? तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर हो जाएगा गहराई बढ़ने के साथ साथ द्रव का दाब भी बढ़ता है। जैसे जैसे गहराई बढ़ती है वैसे ही द्रव का क्या बढ़ता है? दाब बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रवों का वह गुण जिसके कारण यह अपनी विभिन्न परतों में होने वाली गति का विरोध करता है कहलाता है। तो क्या कहलाता है दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा संयनता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है? तो यौगिक कौन है दोस्तों? तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा रेत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिच ब्लेड किसका अयस्क है? जो पिच ब्लेड है वह किसका अयस्क होता है दोस्तों? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा रेडियम। पिच ब्लेड रेडियम का अयस्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिव पदार्थों से निकलने वाली किरणें हैं। तो कौन सी किरणें निकलती है रेडियो एक्टिव? क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा अल्फा, बीटा और गामा। तो रेडियो एक्टिव पदार्थों से अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें निकलने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स चैडविक ने निम्नलिखित में से किसकी खोज की थी? तो किसकी खोज की थी दोस्तों इसने? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन की। तो जेम्स चैडविक है उसने न्यूट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और न्यूट्रॉन पर कैसा आवेश होता है? न्यूट्रॉन आवेशहीन होता है यानी कि उदासीन होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक हैं। तो द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन है दोस्तों? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कार्ल वॉन लीनियस। जो कार्ल वॉन लीनियस है वह है द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमोनियम क्लोराइड का घोल है। तो अमोनियम क्लोराइड का घोल क्या होता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा एसिडिक। जो अमोनियम क्लोराइड का घोल है वह एसिडिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतलीकरण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ऑक्साइड है? तो कौन सा तत्व ऑक्साइड के रूप में होता है दोस्तों? तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। जो नाइट्रोजन होता है वह होता है ऑक्साइड के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानवीय महिलाओं के प्रजननीय कोष्ठक अंडाणु उत्पादन में कौन सा हार्मोन तेजी से वृद्धि करता है? तो कौन सा ऐसा हार्मोन है जो तेजी से वृद्धि करता है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एस्ट्रोजन। तो मानवीय महिलाओं के प्रजनन में अंडाणु उत्पादन में एस्ट्रोजन हार्मोन तेजी से वृद्धि करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रालोक भाषा किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है दोस्तों, या किस भाषा विकसित हुई थी? जो प्रालोक भाषा विकसित हुई थी कैसे हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ बहत्तर में। जो प्रालोक भाषा है वह विकसित कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैकबोन संबंधित है। जो बैकबोन है वह किससे संबंधित है दोस्तों? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा इंटरनेट से। जो बैकबोन होता है वह इंटरनेट से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब अस्तित्व में आया। तो वेब कब अस्तित्व में आया था दोस्तों? वेब कहाँ अस्तित्व में आया था सबसे पहले? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका में। तो वेब सबसे पहले अमेरिका में अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अक्रिय गैस वातावरण में नहीं पाई जाती? ऐसी कौन सी अक्रिय गैस है दोस्तों जो वातावरण में नहीं पाई जाती? तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा आर्गन। जो आर्गन अक्रिय गैस है वह वातावरण में नहीं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील को बनाने में आयरन के साथ कौन सी महत्वपूर्ण धातु का प्रयोग किया जाता है? तो कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम। जो स्टेनलेस स्टील को बनाने में आयरन के साथ क्रोमियम महत्वपूर्ण धातु का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते, इसका कारण क्या है? तो क्या कारण है दोस्तों इसका? तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर? इसका आंसर हो जाएगा तंतु का प्रतिरोध तारों की अपेक्षा अधिक होता है। तंतु की तंतु का प्रतिरोध है तारों की अपेक्षा क्या होता है? ज़्यादा होता है, इसीलिए धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? जो एक अश्व शक्ति है उसमें कितने वाट होते हैं दोस्तों?
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सात सौ छियालीस वाट। एक शक्ति में सात सौ छियालीस वाट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? तो कौन है दोस्तों उपधातु? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा आर्सेनिक, एंटीमोनी और बिस्मिथ। उपधातु कौन कौन सी है? आर्सेनिक है, एंटीमोनी है और बिस्मिथ है। तो दोस्तों ये थे आज के thirty most important general science से रिलेटेड जो आपके Rajasthan police व पटवार के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन कर सकें। दोस्तों किसी पर्सन में कोई त्रुटि हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, जिससे कि उस समस्या का समाधान किया जा सके। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप पर शेयर ज़रूर कीजिएगा, जैसे कि व्हाट्सएप ग्रुप है, ट्विटर ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, इंस्टाग्राम है, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।